नमस्कार जैस्री राम बहुत सारी शुब कामना हैं आप सभी को नौवर्स 2018 के लिए आईए जाने कैसा रहने वाला है हमारा और आपका नौवर्स 2018 राशी मेज के जातक शावधानी के साथ अपने नौवर्स 2018 के बारे में जानेंगे और जो शावधानिया है वर्स के बारे में उसको वर्तेंगे सबसे पहले स्वास्त के दृष्टी से देखते हैं क्योंकि हमारे लिए सबसे महत्पूर्ण होता है स्वास्त स्वास्त के द्रिष्टिकॉर्ण से देखा जाए तो वर्ष 2018 आपके लिए बहुत उत्तम है स्वास्त आपका बहतर रहेगा पस्पृती बनी रहेगी इस वर्ष 2018 में शादी से संबंधित ये कोई कारे है आपकी मैरिज नहीं हो रही है तो निश्चत रूप से ये आपकी जो अभिलासा है वो पून होने वाली है 2018 में आपके निश्चत रूप से शादी होगी व्यापारिक द्रिष्टिकॉर्ण से निश्चत रूप से बढ़ोत्तरी होने वाली है घर का माहुल खुश्चनमा रहेगा परिवारिक सदस से एक साथ मिल करके रहेगे आत्मिश्वास 2018 में बना रहेगा पढ़ाई के लिए 2018 आपके लिए बहुत बहतर रहने वाला है भाग ये पूरी तरह आपके शाथ रहेगा साउधानी किस प्रकार की रखनी होगी 2018 में और किस जातक के लिए मेश्रासी का जो है वो 2018 खराब रहने वाला है अगर आप राजनेतिक शेतर में हैं आपको साउधान रहने क्या हो सिकता है पबलिक अंत समय पर आपके साथ धोखा देने वाली है जो आप ही के लोग हैं वो आपके साथ बिश्वास खात करने का प्रयास करेंगे इसलिए साउधानी रखनी है जो लोग राजनेतिक शेतर में हैं राजनेतिक शेतर में प्रवेश कर रहे हैं senior जो लोग हैं उनके साथ आपका combination आपका ताल मेल बहतर नहीं रहेगा वहाँ पर आपको ध्यान देनी किया वोश्कता है ब्यापार कर रहे हैं या नौकरी कर रहे हैं तो भी साउधानी किया वोश्कता है किस प्रकार की ब्यापार में हाथ में काम आते आते छूपने की वो है हाथ में जो काम आ रहा है आपको पूरी तरह से लग रहा है कि ये कारी मेरा बनने वाला है वहाँ पर अंत समय पर जा करके दिक्कते होने वाली हैं नौकरी में आपको समय से ज़्यादा कारी पर रोका जाएगा और जितनी आप महनत करेंगे उसके अनुसार फल की प्राप् किया जा सकता है लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि कोई महत्वपूर्ण कारिये करना है तो कौन से महीने में आपको करना है ध्यान रखे मई का जो महीना है आपके लिए बहुत बहतरी रहने वाला है मई के महीने में जिस महीने में सूर्य मेसरासी में गोचर करता है उस महीने में आपके द्वारा किया गया प्रयास निश्चित रूप से आपके लिए बहुत अच्छा फल देने वाला होगा जून के महीने में आप का आत्मिश्वास बढ़ा रहेगा confidence level बढ़ा होने के कारण आप बहुत अच्छे फलकी प्राप्ती करेंगे अगस्त की बात करें भूमी से संबंधित कोई कारी करना चाहते हैं कोई भूमी इत्यादी लेना चाहते हैं वहाँ से संबंधित कारी करना चाहते हैं जरूर करें बहुत अच्छे फलकी प्राप्ती होगी अगर बात करते हैं हम सब्टम्बर महिने की स्टम्बर मास की अगर हम बात करते हैं तो आपको एक चीज यहां पर ध्यान देना होगा अधिकतन समय पढ़ाई परव्यतीत कीजिए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा एक बात ध्यान रखिए अक्तूबर और नॉमबर दो ऐसे महिने होंगे आपके लिए जिसमें आपको शावधानी रखने की आऊश्यक्ता है अक्तूबर के महिने में शत्रू आपको बहुत ज़्यादा परिशान करेंगे और नॉमबर के महिने में आपके कारियों में बहुत ज़्यादा औरोध आने वाला है तो जो कारे उचस्त लेबल पर होंगे उस कारे को कभी भी अक्तूबर और नॉमबर दो महिने में नहीं कीजिएगा इन महिनों में किये गए कारे में असफलता प्राप्ती के बहुत ज़्यादा योग आपको प्राप्त होने वाले हैं उसके साथ यदि हम बात करें चैत्रमंत की बात करते हैं तो चैत्रमंत में धनका जो ब्याय है वो बहुत ज़्यादा होने वाला है अच्छा अब क्या ऐसा है जिसको करके हम अपने पूरे वर्ष को बहुत बहतर बना शकते हैं दो चीजों के लिए मैंने बात किया था कि ये वर्ष आपके लिए खराब है जो राजनेतिक छित्र में जो लोग हैं उनके लिए जो लोग नौकरी कर रहे हैं उनके लिए कौन सा उपाय किया जाना चाहिए आप सभी को पता है मेंस रासी मंगल कृत रासी है काल चक्र की सबसे प्रथम राशी है मेंस रासी के जो स्वामी है वो मंगल है इस दोहे का नियमित रूप से आपको पाठ करना है चाहे आप किसी important meeting के लिए जा रहे हैं पाँच बार इस दोहे का पाठ करके जाएगा निश्यत रूप से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी अगर नौकरी में दिक्कते चल रही हैं बहुत परिशान हो रहे हैं तो आप निश्यत रूप से पास दिन लगातार सिर्फ इस दोहे का पाठ कर लेंगे आपको नौकरी में चल रही दिक्कते आपकी दूर होती हुई दिखाई देंगी सीनर अधिकारियों का सपोर्ट राप तो होना सुरू हो जाएगा घर का माहौल बहुत ज़्यादा खराब हो फिर भी इस दोहे का पाठ करेंगे निश्यत रूप से आपके जो घर का वातावरण है वो आपके अनकूल हो जाएगा यानि कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना है कि 2018 में स्री राम चरित्रमानस बालकांड दोहा नंबर 17 आपके लिए अमृत है जिसका पान करने से आप अपने 2018 को अज उत्तम बना करके अपने जीवन को सुक्षम्रदियों से परिपूर्ण कर लेंगे राशी मेज के जातक के लिए मेरी बहुत सारी शुब कामनाएं है और मेरी भगवान राम से प्रारतना है कि 2018 आपका खुशियों से भरपूर रहे जैसे राम